Welcome to the second part of the chapter, the enchanting pool. I hope आप part 1 देख लिया होंगे. अगर आपने अभी तक नहीं देखा तो link description में है part 1 का, आप जाकर देख लें, फिर आप ये part 2 देखें. ओके, चलिए continue करते हैं. The invisible being loved in scorn. Your arrow do, but wound the air. Answer my question and then you can satisfy your thrust. If you drink the water without doing so, you will die. फिर, जो invisible voice था, वो बोला कि, तुम मेरे answer का, question का answer दो, नहीं तो, तुम भी हमारे जाओगे, जैसे तुमारा भाई सब मारा गया. Great Vexed, Arjun made up his mind to seek out and grapple with this elusive foe, once he had quenched his terrible thrust. So he drank the water and also fell down dead. Great Vexed का मतलब होता है, irritate. बहुत जादा irritate हो गया, Arjun, और यह अपना mind बना है कि अब तो मैं छोड़ूंगा नहीं यह दुस्पन को. 4 का मतलब होता है, दुस्पन. तो मैं छोड़ूंगा नहीं दुस्पन को, पर मैं पहले अपना प्यास बुजा लेता हूँ. और जैसे अरजुन बे पाने पिया, वो डेट हो गया. After Anixia's waiting, Yudhishti returned to Bhima. Dear brother, Arjuna, the great hero, had also not yet returned. Something terrible must have happened to our brothers. Please seek them out and be quick about it. Also bring water, for I die of thrust. Bhima ragged with anxiety, hurriedly away without a word. तो बहुत देर हो गया, नकुल, सहदेव और अरजुन तीनों नहीं रेटर्ण हुआ. फिर युजिस्टिर बोलता है कि Bhima, जाओ देख क्याओ, कहां है तुमारा भाई सब. और great Arjuna अभी तक नहीं लोटा है. जरूर कुछ गड़बढ होगा उदर, तो तुम जल्दी से जाओ और मेरे लिए पानी लेकिया हो, नहीं तो मैं प्यासा ही मर जाओंगा. तो ये सब भीम सुना और चुप चाप से वो चला गया, देखने के लिए अपने भाईयों को और पानी लाने के लिए. और भीम का गुस्सा देखने लाइक था, जब भीम देखा कि उसका तीनों भाई डेट पड़ा हुआ है, तलाब के किनारे पे. यक्साज राक्षास को कहते हैं, यक्स, मतलब भूत को यक्स कहते हैं, ठीक है, राक्षास ही कह लेते हैं, तो वही सोचा है कि ये जरूर कोई इसकिसी भूत का काम है. तो फिर वह सोचा है कि मैं तो बदला लूँगा उस दुस्मन से, लेकिन पहले मैं अपना प्यास बुजा लेता हूं, फिर मैं मारूँगा उसे. भीम सेना, बी अवेर, भीम, तुम सावदान हो जाओ, यू में ड्रिंक only after answering my question, you will die if you disregard my words, और तुम मारे जाओगे अगर तुम मेरा बात नहीं माने तो. मैं आपको बता देता हूं कि जो भीम था, वो सबसे strongest था इन पाचो भायों में, बहात strong था. तो वो बोलता है, जब पानी पीने के लिए वो तलाब के जोगता है, तो इधर उधर देखता है पहले, और उसके बाद वो पानी पीता है, और वो जैसे ही पानी पीता है, उसके strong body तुरंट से वो नीचे गिर जाता है, like a garment, कपड़ी के जैसा. लोन युदिस्टिर वाज रैग्ड विट एंसाइटी एंड थरस्ट, और अकेला युदिस्टिर अभी प्यास से पूरा परिशान हो रहा था, और बहुत चिंता भी हो रहा था. तो यहाँ पे बहुत सारा विचार आ रहा है, युदिस्टिर को कि क्या वो लोग फॉरेस्ट में पानी ढूंते ढूंते कहीं गिर गये हैं, या फिर उनका डेथ हो गया, प्यास के कारण, या उसे कोई श्राप दे दिया और वो समर गया, यह सब बात उन्हें बहुत सता रही थे. युदिस्टिर प्रोच्छिए इन अधरो इस पन्हें परक्त वाट फेखे ट्राप्ता झानन अक्ट्सर का बेले बहुत प्रूंते जिजाने प्रण फिर इंपते हैं, युदिस्टिर से आरेफंटने।, unable to retain his grief he wept तो युदेस्टिर काफी दिर वेट करने के बाद वो जंगल की ओर गया और जिस डिरेक्शन में इनके भाई वह सब गया थे हैं उसी डिरेक्शन में गया और फिर जब पहुँचा कुछ दूर जाने के बाद पहुँचा तो उसने देखा कि एक green field है यहाँ पे जो meadow है उसका मतलब वही green field वहाँ जब देखा तो वहाँ पे एक तलाव था जिसका पानी crystal clean water बहुत साफ था और यह देखते हैं वो बहुत खुश हुआ बट जैसे ही वो देखा कि उसका चारो भाई डेड पढ़ा हुआ है तो उसका आँख पुरा वो अपना दुख को नहीं परदास कर पाया और वो वहाँ पर रोने लगा आँख उसका पुरा भर गया था और बहुत रोने लगा और जब यह सब देखा यह से स्टेट तो वो सोचने लगा कि यह कोई आम बात नहीं है कुछ मिस्टरी जरूर है कुछ रहस्य जरूर है और उन लोगों का जो चहरा था वो ऐसे लग रहा था कि सोता हूँ कोई चहरा है और ऐसा नहीं लग रहा था कि वो एंगर में मरा है रहत का मतलब एंगर होता है और आस पास किसी के भी पैरों के निसान नहीं थे यह युदिश्चिर को लगा कि जरूर कोई मैजिक पावर हुआ है और कूड इट बी अ ट्रीक प्लेट बाई दुरियोधना फिर सोच ले लगा कि साइध यह दुरियोधन का कोई चाल है यहाँ पर जो दुरियोधन है दुरियोधन कौरव का सबसे बड़ा भाई था और वो पांडव को देखना नहीं चाता था पांडव भाईयों को देखना नहीं चाता था दुरियोधन might he not have poisoned the water शायद यह पानी में जहर तो नहीं मिला दिया the new sister also descended into the pool in his turn drawn by the water by consuming thrust तो फिर सोचा कि चलो देखते हैं कि क्या होता है और वो पूल के तरफ गया at once the voice without form warned as before your brothers died because they did not heed my words फिर अचानक से एक आवाज सुनाई दी warning का आवाज सुनाई दिया कि तुमारा भाईयों का मौत इसलिए हुआ क्योंकि वो मेरे बात का value नहीं दिये do not follow them तुम उसे मत follow तुम अपने भाईयों के जैसा मत करना answer my question first and then quench your thrust पहले तुम मेरे सवालों के जवाब दू फिर तुम अपना प्यास बुझा लेना this pool is mine और ये जो पूल है ये मेरा है यूदिस्टर knew that this could meet none other than the word of yaksa and guessed what happened to his brothers फिर यूदिस्टर को समझ में आ गया कि ये yaks है राक्षस है कोई भूत है जिसने जो ऐसा कर रहा है और यही मेरे भाईयों को भी मारा he saw a possible way of redeeming this situation और इसे एक उपाय मिल गया इस situation से बचने का he said to the bodiless boys please ask your question और फिर जो है ये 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 दिस्टर बोलता है कि हाँ आप पूछे question the boys put questions rapidly one after another और इसके बाद जब वो यक्स राक्षस भूत जब question पूछने start किया तो एक के बाद एक question पूछने start किया तो आईए अब हम लोग देखते हैं कि वो क्या क्या question पूछा it asked what makes the sun sign every day क्या है जो सूरज को चमकाता है हर दिन युधिस्टर replied the power of supreme जो इस दुनिया में सबसे बड़ा है जो सबसे महान है वही इस sun को sign करवाता है what rescues man in danger किसी कोई इंसान को danger से कौन निकालता है courage is man's salvation in danger courage जो है हिम्मत जो है वही लोग को खत्रे से निकालता है मुक्ति दिलाता है salvation का मतलब होता है मुक्ति मिलना by the study of which science does man become wise कौन ऐसा science पढ़की man wise बन जाता है पूरा not by standing any sastra does man become wise it is by association with the great in wisdom that he gets wisdom कोई भी सस्त्र को पढ़के कोई भी विसे को पढ़के कोई महान नहीं होता महान वो तभी होता है जब वो उसको कुछ भी वो पढ़ा है उसे वो अपने life में उसके accordingly implement करे तो ही वो वही है जो best हो सकता है वही wise बना सकता है किसी को the yaksa asked what is more nobly sustaining than earth earth जो इतना अच्छा से सभी को रखता है उससे अच्छा कौन रख सकता है the mother who brings up the children when has born is nobler and more sustaining than the earth जो बच्चे को जन देती है मा वो अर्थ से भी जादा अच्छा से पाल कर रखती है अपने बच्चे को और sustaining है what is higher than sky sky से उपर कौन है the father जो हमारे पिता है वो sky से भी बहुत उपर है what is flatter than wind flatter का मतलब होता है quicker कौन है जो हवा से भी तेज है the mind जो हमारे दिमाग है वो हवा से भी तेज है what is more what is more blighted than withered straw जो सुखा हुआ घास है उससे भी बरबाद चीज क्या हो सकता है a sorrow is taken heart एक दुखी दिल उससे बरबाद हो सकता है सुखा हुआ घास से भी बरबाद हो सकता है what befriends a traveler traveler को किस से दोस्ती करनी चाहिए तो learning you just answered learning who accompanies a man in death death के समय कौन company देता है कौन साथ रहता है इंसान के साथ धर्मा that alone accompanies the soul in its solitary journey after death तो धर्मा जो है वो इंसान का अकेला साथ देता है after death which is the biggest vessel सबसे बड़ा बरतन क्या है इस दुनिया में the earth यह जो पिट्थिवी है which contains all within itself is the greatest vessel तो यह जो earth है यह सबसे बड़ा बरतन है इस पूरे दुनिया में क्योंकि यह सभी को अपने अंदर रखता है happiness is the result of good conducts जो भी हम अच्छा करते हैं अच्छा चीज जब हम लोग करते हैं उसे हम लोग को खुसे मिलती है what is that abandoning which man becomes loved by all ऐसा क्या है जिसे अगर इंसान त्याग कर दे तो उसे सब कोई चाहने लगेंगे pride for abandoning the man will be loved by all जो घमंड है अगर उसे त्याग करतेगा कोई तो उसे सब चाहने लगेंगे what is the loss which yields joy but not sorrow ऐसा क्या है जिसे छोड़ने से हमें खुसे मिलती है दुखी नहीं anger giving it up we will no longer be subject to sorrow अगर हम लोग गुसे छोड़ देंगे तो हमें सिर्फ खुसे मिलेगा हमें दुख नहीं होगा what is that by giving up which man becomes rich ऐसा क्या है जिसे कि अगर कोई आदमी छोड़ दे तो वो बहुत अमीर बन जाता है desire getting rid of it man becomes wealthy अगर कोई इंसान अगर एक्छा को छोड़ दे तो वे बहुत wealthy बन जाएगा what is the greatest wonder in the world इस दुनिया में सबसे अजीब अजूबा क्या है everyday man see creatures depart to yama's abode and yet those who remain seek to live forever this weirdly is the greatest wonder इस question के answer में योधिश्चिर बोलता है कि हर रोज लोग मरते हैं और yam के घर जाते है yama's abode का मतलब होता है yam का घर ये सब देखने के वावजूद बहुत से लोग ऐसे हैं जो कि हमेंसा जिन्दा रहना चाहते है this rarely is the greatest wonder this is certainly the greatest wonder और यही सबसे बड़ा अजीब चीज है thus the yaks posed many questions and yudhishtira answered them all और इसी तरीकी से question पूस्ते गहें पूस्ते गहें और yudhishtira सभी आंसर देता गया then the yaks said I am pleased with your wisdom मैं तुमारे ज्यान से बहुत संतुष्ट हूं yudhishtira I will bring all your brothers to life और फिर बोला कि मैं तुमारे चितने भी भाई है मैं उन्हें जीवन दूँगा फिर से it was Yama the lord of death और मैं यम हो भगवान death का देवता who had taken the form of deer and the yaksa so that he could taste yudhishtira he embraced yudhishtira and blessed him और फिर बाद में बताया कि मैं जो हीरन था वो मैं ही था और बाद में मैं yaks बना ताकि मैं तुमारी परिक्छा ले सकूँ ये बात yudhishtira को बोला यम और yudhishtira के knowledge से बहुत खुश हुआ था वो यम Yama said only a few days remain to complete the stipulated period of your exile in the forest और फिर बोला कि कुछी दिन तुमारा बचा है वनवास के लिए The 13th year will also passed by none of your enemies will be able to discover you you will successfully fulfill your undertaking and saying this he disappeared और फिर बताया कि तुम 13 साल पूरा कर चुके हो और अब जो है तुमारा कोई भी enemy जो तुमारा कोई भी दुस्मन है वो तुम्हें ढूंड नहीं पाएगा और तुमारा जो ये वनवास है वो बहुत successful रहेगा और ये बोलते ही वो गायब हो गए और बता रहा है लास्ट में जो ये राइटर है जो ये स्टोरी को लिख है वो की की पांडव के लिए ये जो था जो वनवास था वो मुस्किल तो था पर इस बीच उन्होंने बहुत कुछ सीखा और ये जो पिरिएट था वो उनके लिए बहुत हार्ड डिसिप्लीन एंड सर्चिंग प्रॉबिशन प्रॉबिशन का मतलब था पिरिएड अफ टेस्ट वो उन लोगों के लिए जो टेस्ट बनकर निकले थे हैं और अगर अभी तक चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग